नमस्कार दोस्तों दोस्तों जैसे shahrukh khan के बेटे aryan khan का नाम ड्रग्स के मामले में आया है और उनको एनसीबी ने अरेस्ट किया है, उसके बाद से ही दोस्तों तहलका मच गया है बॉलीवुड में। बॉलीवुड के बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े दिग्गज सेलिब्रिटी अब shahrukh khan के बेटे aryan khan के सपोर्ट में आ चुके हैं। कोई shahrukh khan से मीटिंग कर रहा है, कोई shahrukh khan के घर मन्नत आकर उनसे मिल रहा है, तो कोई shahrukh khan को सोशल मीडिया की मदद से अपना सपोर्ट दिखा रहा है। इसी बीच दोस्तों जो हमारे बॉलीवुड के सिंघम हैं, यानी कि हमारे Ajay Devgan सर, उनसे जब पूछा गया aryan khan के बारे में कि आपका इस पर क्या रिएक्शन है, आप इस पर क्या कहना चाहते हो, तो वहां पर Ajay Devgan ने मीडिया वालों से कहा कि आप लोग मीडिया वाले हर जगह हर सेलिब्रिटी से aryan khan के बारे में ही क्यों पूछ रहे हो? क्या आप लोग के पास कोई और चर्चा करने का विषय नहीं है? क्या आप लोग के पास कोई और न्यूज़ नहीं है? दुनिया में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप लोग दुनिया को दिखा सकते हो और उसके बारे में बता सकते हो, लेकिन सभी आप मीडिया वाले सिर्फ shahrukh khan के बेटे aryan khan के पीछे ही पड़े हो। Ajay Devgan सर ने आगे कहा कि हाँ, मैं मानता हूं कि aryan khan की गिरफ्तारी हुई है, लेकिन वो इस मामले में कितने दोषी हैं इस बारे में अभी कोई बड़ी खबर नहीं आई है। एनसीबी और उनके कर्मचारी अपना काम कर रहे हैं और जल्दी मतलब कि आपको पता चल जाएगा कि आखिर aryan khan दोषी हैं या नहीं हैं। Ajay Devgan सर ने वहां पर कहा कि ये aryan khan shahrukh khan के बेटे हैं और इसी वजह से आप सभी मीडिया वाले उनके पीछे पड़े हुए हो। aryan khan इस मामले में कितने गुनहगार हैं इस बारे में कोई बड़ी खबर नहीं आई है, लेकिन आप सभी मीडिया वाले aryan khan के ऊपर वीडियो पे वीडियो, न्यूज़ पे न्यूज़ बनाए जा रहे हो और उनको ही हाईलाइट कर रहे हो। आप लोग के पास कोई और भी न्यूज़ होंगी, आप लोग उनको दुनिया को दिखाओ, उसके बारे में दुनिया को बताओ। सिर्फ एक ही टॉपिक आपके पास हो ऐसा तो नहीं हो सकता है। दोस्तों ये रिएक्शन था Ajay Devgan का aryan khan को लेकर के। अब दोस्तों aryan khan shahrukh khan के बेटे हैं तो इसमें मीडिया वालों की क्या गलती है? मीडिया वाले तो अपना काम कर रहे हैं और पल पल की खबर जनता को दे रहे हैं। फिलहाल दोस्तों Ajay Devgan सर के इस तरह के रिएक्शन के बारे में आप लोग क्या कहना चाहते हो? क्या Ajay Devgan सर ने सही कहा या फिर गलत कहा? जो भी आप लोग को मतलब कि लगता है आप लोग हमें इसके बारे में कमेंट्स में जरूर बताएं।